लोक शिक्षन संचालनाले, मध्यप्रदेश डिरेक्टरेट अव पब्लिक इंस्ट्रॉक्षन, मध्यप्रदेश गोतम नगर, भुपाल क्रमांक शा, शी, सी, 157, शिवपुरी, 2021-22, बटा, 132 भुपाल दिनांक, 23 जुलाई, 2021 शासकिय तात्याटों पे राजय शारीरेक्षिक्षा प्रशिक्षन, महाविद्यालय शिवपरी, मशून्य प्रशून्य मेडी पी, एड, द्विवर्शिय पाठ्यक्रम की सत्र, 2021, 22 में प्रवेश्चे अन परीक्षा केवल पुरुष हेतू विग्यापन, मध्यप्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के अधीन संचालित शासकिय तात्याटों पे राजय शारीरेक्षिक्षा प्रशिक्षन, महाविद्यालय शिवपुरी में सत्र, 2021, 22 में डिप्लोमा इंड शारीरेक्षिक्षा, माध्यमिक शिक्षा मंडलम, प्रवेश के लिए उपलब्ध रिक्त स्थानों का विवरन रिक्त स्थान की संख्या में आवश्यक्ता अनुसार कमी अत्वा व्रिद्धी की जा सकती है प्रवेश उप्रांत यदि किसी कारणवश चात्र के शाला त्यागने से निर्धारित स्थान शेश रहता है तो प्राचार्य द्वारा प्रवीन्यता सुची के प्रतीक्षा सुची से रिक्त स्थान पर अभ्यर्थियों को प्रवेश दिया जावेगा एक प्रवेश हेतू अनिवार्य अरहताईं एक दशमलव एक विभागिय रिक्त स्थानों हेतूम प्रश्कूल शिक्षा विभाग तथा जन्जाती कार्य विभाग में कार्यरत सहायक शिक्षकों, प्राथमिक शिक्षक सहायक अध्यापक को ही विभागिय उम्मीद्वार मान किया जाएगा एक दशमलव दो पाठेकम में प्रवेश हेतू अभ्यर्थियों को हाय सेकेंडरी 10 दो परीक्षा न्यूनतम 45 प्रतिशतनकों के साथ उत्तीर्ण होना अनिवार्य है यह योग्यता विभागिय एवं विभागेतर दोनों प्रत्याशियों के लिए है एक दशमल का पूर्वक प्रशिक्षन पूर्म करने में समर्थ होना चाहिए विभागेतर प्रत्याशियों हेतू दिनांक एक बज के एक मिनट 2021 को न्यूनतम आयू 18 वर्ष एवं अधिकतम आयू 30 वर्ष होनी चाहिए एक दशमलव चार प्रत्याशियों को शारीरिक रूप से स्वस् अर्थियों को चात्रावास में रहना अनिवारिया होगा प्रतिमी सुसंगत दस्तावेज सहित संकुल प्राचार्य के माध्यम से जिला शिक्षा अधिकारी कार्याले में आवेदन 31 जुलाई 2021 तक जमा करेगे तत पश्चातवे आवेदन पत्र जिला शिक्षा अधिकारी द्वारा विशेश वाहक के हरते दिनांक 3 अगस्ट 2021 तक प् प्रती सीधे संस्था प्राचार्य को अनिवार्य होगा। प्राप्ताकों के आधार पर वरियता सूची तयार की जावेगी। एवं पत्र हेतु दिये जावेगे। चित्रा नुसार है। चैन स्तर में सबसे पहले मूल प्रमान पत्रों एवं अभिलेखों की जाँच के उपरांथ शारीरिक शमता परीक्षा देनी होगी। उसके बाद लिखित परीक्षा देनी होगी। शारीरिक शमता परीक्षा सफलता पूर्वक कम से कम 33 प्रतिशत अनकों के साथ उत्तीर्म करना अनिवार्या होगा। शारीरिक शमता परीक्षा में असफल होने पर लिखित परीक्षा में सम्मिलित नहीं किया जाएगा। दीर्ध लधू क्षेत्रिय खेल कोशल का परीक्षन प्रतियोगिता द्वारा दर्शाए गए प्रमान पत्रों के अनुसार किया जावेगा। दीर्ध क्षेत्रिय एवं लधू क्षेत्रिय खेलों हेतू एक-एक खेल का नाम आवेदन पत्र में लिखा जाना अवश्यक होगा महाविधाले में प्रवेश हेतू शासन द्वारा निर्धारित आरक्षन नियमों का पालन किया जाएगा 3. रिक्त स्थानों के विरुद्ध प्रतीक्षा सूची से निम्नानुसार प्रवेश दिया जाएगा एक अनुसूचित जन जाती श्रेनी में प्रथमता अनुसूचित जाती श्रेनी में प्रथम अनुसूचित जाती श्रेनी में प्रथम अनुसूचित जन जाती श्रेनी में प्रथम अनुसूचित जन जाती श्रेनी में प्रथम अनुसूचित जन जाती श्रेनी में प्रथमता वर्ग श्रेनी में प्रथम अनुसूचित जन्जाती श्रेनी के अभ्यार्थियों से स्थान रिक्त होने पर द्वितिया अनुसूचित जाती श्रेनी के अभ्यार्थियों से तृतियत अनारक्षित श्रेनी के अभ्यार्थियों से इवस श्रेनी के स्थान अनारक्षित श्रे .gov.in, sportlink पर online आवेदन करने होगे online आवेदन करने की इंतिम तिथी 31 जुलाई 2021 है, उक्त तिथी के पश्चात कोई भी आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा. निर्धारित तिथी के उपरांत मापदंडों की पूर्ती करने वाले अभ्यर्थियों को चैन प्रवेश परीक्षा में उपस्थित होने हितू उनके द्वारा आवेदन में उलेकित मोबाईल पर वाटसप एसेमेस के द्वारा प्रिथक से सूचित किया जाएगा. प्राचार्य, शासकिय तात्याटों पे राजय शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षन महाविद्यालय का मोबाईल क्रमाक 989-3362729 है. अभ्यर्थी उक्त मोबाईल पर प्रवेश प्रक्रिया संबंदी जानकारी प्राप्थ सकते है. 9.3 अभ्यर्थियों को प्रवेश चैन हेतु सुचना प्राप्थ होने के उपरांत मूल वांचित दस्तावेजों के साथ स्पोर्ट्स किट में शासकिय तात्याटों पे राजय शारीरिक शिक्षा प्रशिक्षन महाविद्यालय शिवपुरी में निर्धारित तिथी 7 अग 10.5 अभ्यर्थियों को आवास एवं भूजन व्यवस्था स्वयम को करना होगी 1.5 वर्तमान में कोरोना वाइरस महामारी का प्रकोप चर रहा है आतहुप्त चैन प्रक्रिया शासन द्वारा कोवर्ड-19 से बचाव के सुरक्षा उपायूं एवं सोशल डिस्टेशिन के नि बिलेत होने वाले अभ्यार्थियों से वांचेत अभिलेक हाइस्कूल एवं उच्छतर माध्यमिक परीक्षाक 10-2 की अंक्सूची की स्वप्रमानित प्रतिलिपी 5.2 विभागेतर प्रत्याशियों हेतुम प्र का मूल निवासी होना आवश्यक है सक्षम प्राधिकारी द् अमबंध में राष्ट्रिय, राजय, संभाग, जिला स्तर्य प्रतियोगिताओं तथा संस्थागत प्रतियोगिताओं में प्रावीनिय या सहभागिता प्रमान पत्र की प्रमानित छाया प्रतियां 5.4 अनुसूचित जाती अनुसूचित जन जाती अन्य पिछा वर्ग EWS के आवेदन अपना स्थाई जाती प्रमाउन पत्र सक्षम आधिकारी द्वारा जारी ही मान्य होगा अभ्यर्थी को अपने साथ बैंक पास्बुक के प्रथम प्रिष्ट, आधार कार्ड, वोटर कार्ड, पेन कार्ड, एवं समगराई D. की स्वप्रमानित शाया प्रती लाना आनिवार्य है स्वयम का पास्पोर्ट साइस का नवीनतम फोटो लाना आनिवार्य होगा 6. उम्मीद्वारों की लिखित परीक्षा तथा शारीरिक शमता परीक्षा का स्थल तिथी निमना नुसार है चित्रा नुसार है उम्मीद्वार्य है उम्मीद्वार्य है